दोस्तों, अगर आप PowerPoint में एक अच्छी प्रेजेंटेशन बनाना चाहते हैं तो आपको ज़रूरत होती है शेप्स की अच्छी नॉलेज की। अगर आपको शेप्स की अच्छी नॉलेज है तो आप एक अच्छी प्रेजेंटेशन क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से PowerPoint के अंदर शेप के सभी ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल करके आप अपनी प्रेजेंटेशन को एक अच्छा लुक दे सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों PowerPoint के Drawing ब्लॉक का इस्तेमाल करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने PowerPoint को ओपन कर रखा है और उसके बाद हम सबसे पहले यहाँ न्यू स्लाइड पर जाएंगे और यहाँ से ब्लैंक स्लाइड को इंसर्ट करने वाले हैं। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर ब्लैंक स्लाइड को इंसर्ट कर लिया है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं Drawing में सबसे पहला जो ऑप्शन आपको दिखाई देता है वो दिखाई देता है शेप्स का। जैसे ही आप शेप्स पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको काफी सारी शेप्स यहाँ पर दिखाई दे रही हैं, जिसमें कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पर शेप्स नजर आएंगी। जैसे सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको दिखाई दे रहा है रिसेंटली यूज शेप, यानी ये वो शेप्स हैं जिसका हमने अभी PowerPoint के अंदर रिसेंटली इस्तेमाल किया है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको लाइन शेप्स दिखाई देती हैं, जिसकी मदद से आप यहाँ पर किसी भी लाइन का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ आप इसमें देख सकते हैं इसमें काफी सारे आपको कनेक्टर्स भी दिखाई दे रहे हैं, जिसका इस्तेमाल आप दो शेप्स को आपस में कनेक्ट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं ये ऑप्शन आपको क्लियर कर देता हूं। सबसे पहले मान लीजिए हम यहाँ से एक रेक्टेंगल शेप को Draw करते हैं और कंट्रोल डी की मदद से हम इसका डुप्लीकेट यहाँ से कर लेते हैं। अब डुप्लीकेट करने के बाद हम ये चाहते हैं कि इन दोनों ही शेप्स को आपस में हम कनेक्ट करना चाहते हैं कनेक्टर की मदद से। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको शेप का एक ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे जाएगा, जो कि आपका शेप फॉर्मेट बार यहाँ पर आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको लाइन के नाम से काफी सारे कनेक्टर्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, जिसमें कुछ बेसिक लाइंस हैं और कुछ कनेक्टर्स हैं। यहाँ पर अगर आप इन लाइंस का इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ से आप सिंपली एक लाइन Draw कर सकते हैं और इसके अलावा अगर आप यहाँ पर कनेक्टर का इस्तेमाल करेंगे तो इसकी मदद से आप दो शेप्स को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर इस वाले कनेक्टर का इस्तेमाल करने वाले हैं एल्बो एरो का, तो हम इस पर जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे आप शेप के ऊपर माउस का कर्सर लेकर जाएंगे तो आपको यहाँ पर ग्रे कलर का एक डॉट दिखाई देगा। ये आपको इंडिकेट करेगा कि आप इसे कहाँ से कनेक्ट करना चाहते हैं। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ से इसे कनेक्ट करते हुए इस शेप को इस जगह पर कनेक्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ से आपको उस ग्रे वाले डॉट से ला करके इस वाले ग्रे डॉट पर आपको छोड़ देना है। इसके बाद जैसे ही आप शेप को यहाँ पर मूव करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका कनेक्टर यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है और इस तरीके से आप किसी भी दो शेप्स को कनेक्ट करके आप यहाँ पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको और भी ऑप्शंस यहाँ पर दिखाई देते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं रेक्टेंगल शेप्स हैं, काफी सारे आपको रेक्टेंगल की शेप्स दिखाई देंगी जिसका भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके कुछ बेसिक शेप्स हैं जिनका इस्तेमाल हर जगह पे किया जाता है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर आपको ब्लॉक एरोज भी दिखाई देते हैं, जिसकी मदद से आप किसी भी एरो पर क्लिक करके आप यहाँ पर एरो को Draw कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर चाहें तो इसके कलर्स वगैरह को आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं।
तो दोस्तों इसके नीचे अगर हम बात करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफी सारे इक्वेशंस की शेप्स आपको दिखाई देती हैं, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं plus, minus, divide, multiply, equal और नॉट इक्वल का यहाँ पर आपको शेप्स मिल जाता है, जिसमें से आप किसी भी शेप को यहाँ पर इजिली इंसर्ट कर सकते हैं और उसको यहाँ से कस्टमाइज भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको नीचे की तरफ ऑप्शन दिखाई देता है फ्लो चार्ट का, जिसकी मदद से आप यहाँ पर किसी भी तरीके का फ्लो चार्ट क्रिएट कर सकते हैं। आप, आपको सिंपली यहाँ पर जो भी शेप चाहिए उसको केवल आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप उसे Draw कर सकते हैं। इसके अलावा आप नीचे की तरफ देखेंगे तो आपको यहाँ पर स्टार्स एंड बैनर्स के भी ऑप्शन काफी सारे दिखाई देते हैं, जिसमें आप किसी भी बैनर को क्रिएट कर सकते हैं और या फिर अगर आप इसमें स्टार्स वगैरह क्रिएट करना चाहें तो उसको भी आप आसानी से यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर इस बैनर को यहाँ पर इंसर्ट कर दिया है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इन शेप्स पे लिखना चाहते हैं तो आपको केवल इसके ऊपर राइट क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है एडिट टेक्स्ट का। इस पर क्लिक करके आप इसमें जो भी लिखना चाहें यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं एक्सेल Infotech, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आप किसी भी शेप के ऊपर यहाँ पर लिख भी सकते हैं। इसके अलावा नीचे की तरफ अगर हम यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफी सारे क्लाउड्स भी दिखाई देते हैं, जिसका आप यहाँ पर इजीली इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम इस वाले क्लाउड का यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं, इस क्लाउड्स को जैसे हम यहाँ पर इंसर्ट करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो क्लाउड्स हमारे यहाँ पर इंसर्ट हो चुका है। इसके अलावा इसमें अगर आप फॉर्मेटिंग करना चाहें तो ऊपर आपको यहाँ पर दिखाई दे जाता है काफी सारे फॉर्मेटिंग, जिसमें आप इसके कलर्स वगैरह को यहाँ पर इजीली चेंज कर सकते हैं। और सबसे लास्ट में आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है एक्शन बटन का, जिसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं बैक जाने के लिए, पॉज करने के लिए या फिर प्ले करने के लिए। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर बैक का एक बटन का इस्तेमाल करने वाले हैं, हम बैक वाले बटन पे यहाँ पर क्लिक करेंगे और बैक बटन को हम यहाँ पर Draw कर लेते हैं। दोस्तों जैसे हम यहाँ पर बटन को Draw करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने एक्शन सेटिंग ओपन हो जाएगी और यहाँ से आप इसे लिंक लगा सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं हाइपरलिंक टू, आप इसे किस स्लाइड पर लिंक लगाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे प्रीवियस वाले स्लाइड को ही सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि आगे अभी हमने कोई भी और एक्स्ट्रा स्लाइड नहीं बनाई है। हम चाहते हैं जब भी हम इस वाले बटन पे क्लिक करें तो हम एक नंबर स्लाइड पे जंप कर जाएं। आपको केवल यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अगर आप यहाँ पर साउंड का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आपको काफी सारे साउंड्स मिलते हैं, इसका भी आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर साउंड का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर सीधे ओके बटन पे क्लिक कर देंगे। अभी आप देखेंगे अगर इस बटन पे आप क्लिक करेंगे तो ये बिल्कुल भी काम नहीं करेगा जब तक आप इसका प्रीव्यू नहीं कर देंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर F5 से इसको प्रीव्यू में लाते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारे सामने फर्स्ट पेज है जो बिल्कुल ब्लैंक है, जिसमें हमने कुछ भी नहीं लिखा हुआ है। उसके बाद जैसे हम यहाँ पर अपने कीबोर्ड से एंटर की या फिर स्पेस की प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो यहाँ पर शेप्स तैयार की थी वो सारी शेप्स आपको यहाँ पर दिखाई देगी। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको बटन का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तो आप वापस से अपनी पिछली स्लाइड पर जंप कर जाएंगे। एस्केप की की मदद से आप इसे यहाँ से एस्केप कर सकते हैं यानी हटा सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर शेप्स का और बटन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको नेक्स्ट जो ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है वो दिखाई देता है अरेंज का। तो दोस्तों अरेंज में आप देख सकते हैं काफी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, जिसमें आप सबसे पहला ऑप्शन है आपका ब्रिंग टू फ्रंट का। तो ये ऑप्शन किस तरीके से काम करता है, सबसे पहले मैं इन सभी शेप्स को यहाँ से डिलीट कर देना चाहूंगा। तो दोस्तों सभी शेप्स को हमने यहाँ से डिलीट कर दिया है और अब यहाँ से कुछ शेप्स को यहाँ पर क्रिएट करने वाले हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ से एक रेक्टेंगल शेप को क्रिएट किया, इसका कलर हम यहाँ से चेंज कर देते हैं। जैसे मान लीजिए हमने इसका ये कलर ले लिया है। उसके बाद इसी का एक डुप्लीकेट कर लेते हैं कंट्रोल डी की मदद से।
और इसका कलर हमने यहाँ से बदल दिया है। इसके बाद एक और कंट्रोल डी की मदद से इस शेप को इंसर्ट करते हैं और इसका कलर हमने अलग रख लिया है। दोस्तों अब यहाँ पर मैं इस ऑप्शन का आपको इस्तेमाल बताता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं ये चाहता हूँ कि हमारा जो ब्लू वाला रेक्टेंगल है ये ग्रीन वाले के पीछे चला जाए, तो हम यहाँ से इस्तेमाल करेंगे सेंड टू बैकवर्ड का। अगर हम सेंड टू बैकवर्ड पे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ब्लू के पीछे जा चुका है, बट ऑरेंज के अभी ये ऊपर है। और अगर हम इसे वापस से सेंड टू बैकवर्ड करेंगे तो वापस से इसके ऊपर चला जाएगा। तो दोस्तों अब हम ये चाहते हैं कि भाई ये एक एक करके शेप के ऊपर आ जाए, तो हम यहाँ पे ब्रिंग टू फॉरवर्ड का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे तो एक एक करके इसके ऊपर आ जाएगा। और ब्रिंग सेंड टू बैकवर्ड का मतलब होता है एक एक करके इनके पीछे चला जाएगा। तो दोस्तों अगर आप ये चाहते हैं कि एक बार में जितनी भी हमारी शेप्स हैं उनके ऊपर ये शेप हमारी आ जाए, तो उसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दिखाई देता है ब्रिंग टू फ्रंट का एक ऑप्शन। जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये एक बार में दोनों शेप्स के ऊपर आ चुका है। इसके अलावा इसी तरीके से आप इसे सेंड टू बैक का इस्तेमाल करके सबसे पीछे भी एक बार में भेज सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं ये सारे वही ऑप्शंस हैं जो मैंने आपको अभी बताया। जब भी आप यहाँ पर कोई एक शेप Draw करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने शेप फॉर्मेट के नाम से एक नया डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है, जिसके अंदर ये सारे ऑप्शंस आपको दिखाई देते हैं, जिससे आप अपनी शेप को और ज्यादा अट्रैक्टिव या फिर इसे कस्टमाइज कर सकते हैं। इसके अलावा हम वापस से अपने ऑप्शन पर चलते हैं, हम होम टैब पे वापस से जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है ग्रुप और अनग्रुप का। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हमने एक ग्रीन शेप ले लिया और एक हमने ऑरेंज शेप ले लिया है। शिफ्ट के साथ हम दोनों ही शेप्स को एक साथ पहले सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद हम अरेंज वाले ऑप्शन पे जाते हुए इसे ग्रुप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। अब बेसिकली फायदा ये होगा कि जब भी हम एक शेप को यहाँ पर Draw करेंगे तो ये दोनों ही शेप्स आपस में ग्रुप हो चुकी हैं, एक साथ ये दोनों ही शेप्स यहाँ पर मूव करेंगी। और अगर आप इसे अनग्रुप करना चाहते हैं तो वापस से यहाँ पर आकर के आप अनग्रुप पर क्लिक कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं दोनों ही शेप्स यहाँ से अलग हो चुकी हैं। लेकिन अब आप ये चाहते हैं कि इन दोनों शेप्स को जब आपने ग्रुप किया था तो ये वापस से रीग्रुप हो जाए, आपको इन दोनों को वापस से सिलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, आपको केवल अरेंज में जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है रीग्रुप का। आप इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं अगर आपने इसे एक बार पहले से ग्रुप कर रखा है तो ये वापस से रिज्वाइन हो जाते हैं, यानी रीग्रुप में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर अलाइनमेंट्स के ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिसकी मदद से आप अपनी शेप को यहाँ पर अलाइन कर सकते हैं अपने स्लाइड्स के हिसाब से। जैसे आप ये चाहते हैं कि भाई आपका सेंटर में अलाइन होना चाहिए, तो जैसे आप यहाँ पर अलाइन सेंटर का इस्तेमाल करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पेज के बिल्कुल सेंटर में आपको ये दिखाई दे जाएगा। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं और भी काफी सारे अलाइंस के ऑप्शन है जिस जिसमें आप दो शेप्स को आप यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं हॉरिजॉन्टल या फिर वर्टिकल के हिसाब से। जैसे मान लीजिए हमने इसे यहाँ से इसको सेलेक्ट किया और शिफ्ट के साथ इन दोनों शेप्स को सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद जैसे आप अलाइन में जाकर के अलाइन मिडल करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसने मिडल में इसको अलाइन कर दिया। तो इस तरीके से आप इस ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं रोटेशन का भी आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है, जिसमें आप इसे 90 डिग्री या फिर हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल में आप इसे फ्लिप कर सकते हैं, यानी आप इसे रोटेट कर सकते हैं। इसके अलावा नीचे की तरफ आपको मोर रोटेशन ऑप्शन भी दिखाई देता है, जिसकी मदद से आप यहाँ पर हाइट और विड्थ देकर के आप इसे रोटेट भी कर सकते हैं। दोस्तों सबसे नीचे आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन और दिखाई देता है सिलेक्शन पेन का। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो हमने जितनी भी बेसिक शेप्स यहाँ पर ले रखी हैं वो सारी शेप्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। और यहाँ से अगर आप किसी शेप को हाइड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा आइज का एक ऑप्शन। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपकी शेप वो यहाँ से गायब हो जाएगी। और इसी तरीके से आप जिस भी शेप को यहाँ से हाइड करना चाहते हैं आप यहाँ से इस आइज वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आइज क्लोज का ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा और वो शेप आपके पेज पर रहेगी बट आपको दिखाई नहीं देगी। अगर आप उसे वापस से शो कराना चाहते हैं तो इस पर आपको एक बार और क्लिक करना होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी सारी शेप्स वापस से यहाँ पर शो हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप ये चाहते हैं कि भाई आपकी सारी बेसिक शेप्स यहाँ से एक बार में हाइड हो जाए तो यहाँ पर ऊपर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर हाइड का एक ऑप्शन दिखाई देता है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपकी जितनी भी शेप्स आपने यहाँ पर क्रिएट कर रखी हैं वो सारी शेप्स एक बार में हाइड हो जाएंगी। और अगर आप उसे शो कराना चाहते हैं तो शो ऑल ऑप्शन पे जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपकी सारी बेसिक शेप्स आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगी। इसी तरीके से अगले ऑप्शन की अगर हम बात करें क्विक स्टाइल की, तो यहाँ पर जैसे हम किसी भी शेप को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं और सेलेक्ट करने के बाद क्विक स्टाइल पर जाएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें काफी सारे आपको कलर्स दिखाई देते हैं या आउटलाइन के कलर्स आपको मिलते हैं। इसमें आप किसी भी कलर को या फिर आउटलाइन कलर को यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं टू कलर का कॉम्बिनेशन शेड भी आपको यहाँ पर दिखाई देता है, जिसकी मदद से आप अपने शेप को एक अट्रैक्टिव लुक यहाँ पर दे सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर फिल का एक ऑप्शन दिखाई देता है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप चाहें तो अपने मनपसंद जो भी कलर आपको इसके अंदर फिल करना है वो कलर आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं मोर फिल कलर्स का भी ऑप्शन आपको दिखाई देता है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप कोई भी कलर चूज कर सकते हैं या फिर कस्टम में जाकर के अपना खुद का एक कलर यहाँ पर बना सकते हैं। इसके अलावा नीचे की तरफ अगर हम जाएं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको आई ड्रॉपर टूल आपको दिखाई देता है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक ड्रॉपर टाइप का आपको ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे आप यहाँ पर किसी भी कलर पर जाकर के क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं उसने इस कलर की कॉपी कर ली और आपने जिस शेप को यहाँ पर सेलेक्ट करके रखा था उसके ऊपर ऑटोमेटिक उसको फुलफिल कर दिया। तो इस तरीके से आप इस ऑप्शन का भी आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी इस ऑप्शन का इस्तेमाल किया जाता है कि आप किसी भी शेप्स का कोई भी कलर आप आसानी से यहाँ से पिक कर सकते हैं। मान लीजिए वो कलर अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप Eyedropper टूल की मदद से सेम टू सेम कलर को यहाँ पर पिक कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको पिक्चर का एक ऑप्शन दिखाई देता है, जिसकी मदद से आप यहाँ पर पिक्चर इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने इंसर्ट पिक्चर के नाम से यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रॉम अ फाइल, यानी अगर आपके पीसी में कोई पिक्चर है जिसे आप ब्राउज करके इंसर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आप आसानी से उस पिक्चर को यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं दूसरा ऑप्शन आपको दिखाई देता है स्टॉक इमेजेस का। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एमएस ऑफिस 365 का अपना खुद का स्टॉक आपको यहाँ पर दिखाई देगा।
जिसकी मदद से आप यहाँ पर किसी भी पिक्चर को यहाँ पर इजीली पिकअप कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ से इस वाली इमेज को यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से इंसर्ट वाले बटन पे क्लिक कर देते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उस बेसिक शेप के अंदर हमारी वो इमेज ऑटोमेटिक यहाँ पर सेटअप हो चुकी है। इसके अलावा हम यहाँ पर कंट्रोल जेड करके एक बार वापस से पीछे चले जाते हैं और बाकी के ऑप्शंस को भी एक बार यहाँ से हम कवर कर देते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको ऑनलाइन पिक्चर्स का एक ऑप्शन दिखाई देता है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर ऑनलाइन बिंग ब्राउजर ओपन हो जाएगा, जिसके अंदर काफी सारी कैटेगरीज इमेजेस आपको दिखाई देंगी, जिसकी मदद से भी आप यहाँ पर किसी भी इमेज को यहाँ आसानी से इंसर्ट करा पाएंगे। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ से इस वाली इमेज को यहाँ पर सेलेक्ट किया और यहाँ से इंसर्ट वाले बटन पर क्लिक करते हुए इस शेप के अंदर उस पिक्चर को हम यहाँ से आसानी से इंसर्ट कर पाएंगे। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो इमेज है वो यहाँ पर आसानी से सेट हो चुकी है। इसके अलावा कंट्रोल जेड करके हम वापस से एक बार पीछे चले जाते हैं और फिर से पिक्चर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको फ्रॉम आइकन्स का एक ऑप्शन दिखाई देता है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको कैटेगरी वाइज बहुत सारे आइकन्स यहाँ पर दिखाई देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने काफी सारे कटआउट्स भी आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, जिसका इस्तेमाल आप अपनी पीपीटी बनाने में यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ से इस वाले इमेज को पिक करते हैं और यहाँ से इंसर्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो कटआउट है वो यहाँ पर ऑटोमेटिक फुलफिल हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप इमेजेस को, आइकन्स को यहाँ पर आसानी से अपनी शेप के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको ग्रेडियंट का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप दो कलर का कॉम्बिनेशन यहाँ पर बना सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी सारे ग्रेडियंट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से आप किसी भी ग्रेडियंट को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं आपको लाइट ग्रेडियंट यहाँ पर दिखाई दे रहा है, या फिर आप देख सकते हैं मोर ग्रेडियंट्स का ऑप्शन आपको दिखाई देता है। इस पर क्लिक करके यहाँ से आप चाहें तो अपना कलर यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। खुद से कोई ग्रेडियंट यहाँ पर क्रिएट करना चाहें तो यहाँ से आप देख सकते हैं आपको काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिसकी मदद से आप खुद का अपना ग्रेडियंट यहाँ पर क्रिएट कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट जो ऑप्शन आपको दिखाई देता है वो है यहाँ पर टेक्सचर्स का, जिसमें बहुत सारे टेक्सचर्स आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं, जिस टेक्सचर का इस्तेमाल आप अपनी शेप के अंदर यहाँ पर कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं मोर टेक्सचर्स का भी ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देता है, जिसके अंदर आप किसी पिक्चर का टेक्सचर क्रिएट कर सकते हैं या फिर किसी भी सॉलिड कलर का यहाँ पर खुद का टेक्सचर यहाँ पर क्रिएट कर पाएंगे। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो आउटलाइन शेप्स का है। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर, पर एक बेसिक शेप क्रिएट कर लेते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर एक एलिप्स क्रिएट कर लिया और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपको आउटलाइन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, जिसकी मदद से आप अपने आउटलाइन का कलर यहाँ पर चेंज कर पाएंगे। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर आउटलाइन का कलर रेड ले लिया है। इसके अलावा आपको यहाँ पर आउटलाइन से रिलेटेड काफी सारे ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं मोर आउटलाइन कलर्स का, जैसे मैंने आपको अभी बताया था। यहाँ पर भी आप क्लिक करके आप अपने आउटलाइन का यहाँ पर कोई भी कलर यहाँ पर आसानी से पिक कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं Eyedropper भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसकी मदद से आप किसी भी शेप्स के आउटलाइन का यहाँ पर कलर पिक कर सकते हैं और उसे इस आउटलाइन पर फिल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर चाहें तो आप अपने आउटलाइन का विड्थ यहाँ पर इंक्रीज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ से अपने आउटलाइन का विड्थ यहाँ से इंक्रीज कर लेते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं स्केचेस के आपको काफी सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे। आप अपनी आउटलाइन को कैसा बनाना चाहते हैं, कैसा चाहते हैं, उस तरीके से आप यहाँ पर इसको यूज कर पाएंगे। तो काफी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, इसका आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। हम यहाँ से आउटलाइन के कलर को थोड़ा चेंज कर देते हैं ताकि आपको ये हाईलाइट होकर के सही से दिखाई दे।
इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको डैशेस दिखाई दे रहे हैं। आप चाहें तो अपनी आउटलाइन का यहाँ पर डैशेस में इस्तेमाल कर सकते हैं, इस तरीके का डैशेस का यहाँ पर यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर सबसे नीचे एक ऑप्शन दिखाई देता है एरोस का, जो अभी आपके सामने यहाँ पर हाईलाइट नहीं है। इसके लिए आपको यहाँ पर एरोस को इंसर्ट करना होगा या फिर आप यहाँ पर किसी भी एक ऐसे शेप को लेंगे जिसमें एरोस का इस्तेमाल किया गया हो। जैसे मान लीजिए हम यहाँ से शेप वाले ऑप्शन पर जाते हैं और यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं इस वाली शेप को। जैसे हम इस शेप को यहाँ पर Draw करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी जो शेप है कुछ लाइन की तरीके से आपको दिखाई देगी। आपको वापस से होम टैब पर आना है और इस ऑप्शन पर क्लिक करते हुए सबसे नीचे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एरोज दिखाई दे रहे हैं। आप इसमें से कोई भी एरो यहाँ पर यूज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम इस एरो का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं उन सभी आउटलाइंस के अंदर यहाँ पर एरोज आपको दिखाई दे रहा है। मैं एक बार इसकी आउटलाइन का साइज थोड़ा सा इनहेंस कर देता हूँ और कलर थोड़ा हाईलाइट कर देता हूँ ताकि आपको ये सही से दिखाई दे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं एरोज का यहाँ पर इस्तेमाल हो चुका है। इसी तरीके से आप इस एरोज का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर काफी सारे ऑप्शंस दिखाई देते हैं जिसकी मदद से आप अपनी शेप के अंदर कोई भी इफेक्ट यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ से इस वाली शेप को यहाँ से डिलीट कर देते हैं और इलिप्स को सेलेक्ट करते हुए हम यहाँ पर शेप इफेक्ट्स पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफी सारे प्रेजेंट्स आपको यहाँ पर दिखाई देते हैं जिसकी मदद से आप इसे कन्वर्ट कर सकते हैं किसी भी प्रेजेंस के अंदर। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको शेडोज भी दिखाई दे रही हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ से इसे शेडो में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा रिफ्लेक्शन अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो इसका रिफ्लेक्शन भी आपको यहाँ पर आसानी से दिखाई देगा। ग्लो की अगर हम बात करें तो इसको आप चाहें तो यहाँ से किसी भी कलर्स के अंदर ग्लोइंग दिखा सकते हैं। सॉफ्ट एज की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके किनारे को भी आप अपने हिसाब से यहाँ पर सॉफ्ट एज में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा बीबल्स की बात करें तो आप यहाँ से इसे थ्री डी मोड में यहाँ पर कन्वर्ट कर सकते हैं। जिस भी थ्री डी ऑप्शन पे आप इसको सेट करना है उस पर आपको केवल क्लिक कर देना है। आपका जो ऑब्जेक्ट होगा वो थ्री डी में आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। हम इसके आउटलाइन का साइज यहाँ पर थोड़ा सा कम कर लेते हैं ताकि आपको ये शेड अच्छी से दिखाई दे। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको थ्री डी रोटेशन का भी एक ऑप्शन दिखाई देता है जिसकी मदद से आप यहाँ से अपने इस ऑब्जेक्ट को रोटेट कर सकते हैं इस तरीके से। जिस भी थ्री डी रोटेशन में आपको इसे रोटेट करना है, जिस भी पोजीशन में आपको इसे सेट करना है, आप आसानी से इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं थ्री डी रोटेशन ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिलता है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप अपने हिसाब से जितना भी इसको एक्सपेंड करना चाहें, जितना भी इसके साइज को इनहेंस या डिक्रीज करना चाहें, वो आप यहाँ से अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसी तरीके से सॉफ्ट एज भी आप जितना इंक्रीज और डिक्रीज करना चाहें वो भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप Drawing ब्लॉक का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं PowerPoint के अंदर। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।